दूसरी दुनिया से आए एलियंस की फुटेज से काफी दौलत और शोहरत कमाई जा सकती है, इसलिए इस तरह के झूठे दावे पेश करने वाली फेक वीडियोस और फोटोज अक्सर सामने आती हैं। पर कैमरे पर एलियंस की मौजूदगी की कुछ ऐसी निशानियां भी कैद हुई हैं जिन्हें किसी और तरीके से एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। पेश हैं कैमरे में कैद हुए एलियंस के दस सबसे पुख्ता सबूत। नंबर 10, तुर्की में यूएफओ घटना। एलियन जीवन की सबसे विश्वसनीय रिकॉर्डिंग्स में से एक तुर्की के मरमारा सागर पर रिकॉर्ड की गई, जहां साल 2007 से साल 2009 के बीच कई बार यूएफओस को देखा गया था। वैसे यूएफओ का मतलब होता है अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट या आसमान में उड़ने वाली अजनबी चीजें, पर कभी-कभी इन्हें आखिरकार पहचान ही लिया जाता है। जैसे इस फुटेज को ही देख लीजिए, इसे कैसे एक्सप्लेन किया जाए। एक टर्किश सिक्योरिटी गार्ड द्वारा फिल्माई गई इन यूएफओस की सबसे खास बात यह है कि वीडियो बहुत ही साफ है, इतनी साफ कि कुछ वीडियोज में तो यान के अंदर इंसान जैसी किसी आकृति को हरकत करते हुए देखा जा सकता है। वीडियो सामने आने के बाद पूरी टर्किश और इंटरनेशनल मीडिया में हड़कंप सा मच गया। कई एक्सपर्ट्स ने इन वीडियोस की पड़ताल भी की और पाया कि ये फेक नहीं थी। चिली के जोज अटेनाज एक ग्राफिक्स एंड वीडियोस एक्सपर्ट हैं, जिनके पास 30 साल का ब्रॉडकास्ट टीवी एक्सपीरियंस है। उन्होंने भी वीडियो की बारीकी से जांच करने के बाद इसे पूरी तरह से ऑथेंटिक पाया। लेकिन बहुत सारे एक्सपर्ट्स द्वारा वीडियो की सत्यता प्रमाणित किए जाने के बाद भी कुछ लोग नहीं माने। उनका दावा था कि ये रात को समुद्र में एकदम क्षितिज के पास तैरती मानव निर्मित शिप्स की फुटेज से ज्यादा कुछ भी नहीं है। क्षितिज के पास होने की वजह से शिप के नीचे वाले डेस्क नजरों से दूर थे और सिर्फ उनका ऊपरी हिस्सा ही नजर आ रहा था, पर वीडियो में चांद भी नजर आ रहा था, जिसके सापेक्ष ऊंचाई की गणना करने के बाद विशेषज्ञों ने माना कि पानी पे तैरती किसी नाव की ऊंचाई या एल्टीट्यूड इतना ज्यादा नहीं हो सकता। पर सवाल उठाने वाले फिर से एक तर्क ले आए कि मिराज या मरीचिका की वजह से नाव इतनी ऊंचाई पे तैरती मालूम पड़ रही थी। ये तो वैसा ही बेतुका तर्क हुआ जैसा कि अक्सर यूएफओस की फेक वीडियोस को जस्टिफाई करने वाले देते रहते हैं। Number 9, skinny Bob. Skinny Bob नाम की वीडियो सबसे पहले साल 2011 में इंटरनेट पे सामने आई। यूट्यूब पर इस वीडियो के कई वर्जन मौजूद हैं, जिनमें से कुछ का दावा है कि ये विकीलीक्स द्वारा जारी की गई एलियंस की फुटेज है। पर इस वीडियो के ओरिजिनल वर्जन को 2011 में एक अननोन सोर्स से अपलोड किया गया था, जिसका कहना था कि ये रूसी खुफिया एजेंसी केजीबी द्वारा 1950 और 1960 के दशक में फिल्माई गई लीक्ड फुटेज है। इस वीडियो में इंसान जैसे किसी डरावने ग्रे एलियन जीव को चलते फिरते देखा जा सकता है। अपलोड होते ही इस वीडियो ने एकदम से सनसनी मचा दी और ज्यादातर कमेंटेटर्स को लगा कि जबरदस्त एडिटिंग वाली ये वीडियो किसी आने वाली फिल्म का प्रोमो है। पर काफी समय बीत जाने के बाद भी ऐसी ही कोई फिल्म रिलीज नहीं हुई और ना ही किसी ने इस वीडियो को बनाने का क्रेडिट लिया। कमाल की बात तो यह है कि वीडियो एकदम असली लगती है। एलियंस का मूवमेंट और उनके सिर के नीचे की चमड़ी की सिलवटें एकदम नेचुरल लगती हैं। अगर ये वीडियो वाकई फेक है तो इसे बनाने वाले ने कमाल की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है और पैसे भी बहुत खर्चे हैं। अगर वीडियो को मॉडर्न टेक्नोलॉजी से बनाने के बाद हॉरर फिल्मों की तरह कंप्यूटर इफेक्ट्स डाले गए होते तो वीडियो में इस बात के सबूत जरूर मिलते। पर गहन अध्ययन के बाद भी वीडियो के किसी भी हिस्से को पुख्ता तरीके से फेक या एडिटेड नहीं घोषित किया जा सका। नंबर 8, लॉकहीड मार्टिन के सीनियर साइंटिस्ट का मरने से ठीक पहले का कन्फेशन। एरिया इक्यावन में काम कर चुके लॉकहीड मार्टिन के एक जाने माने सीनियर साइंटिस्ट थे। साल 2014 में मरने से ठीक पहले एलियंस की बात कबूली। कैमरे पर रिकॉर्डेड उनका कन्फेशन एलियंस की बातें सच होने के सबसे पुख्ता सबूतों में से एक माना जाता है। Retired senior scientist Boyd Bushman Lockheed Martin के लिए काम करते थे। अपने 30 साल लंबे करियर में उन्होंने Hughes aircraft, General Dynamic, Texas Instrument और लॉकहीड मार्टिन जैसे बड़े डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ काम करते हुए कई यूएस पेटेंट्स भी हासिल किए। अगस्त 2014 में मरने से ठीक पहले उन्होंने कैमरे के सामने एक कन्फेशन दिया, जिसमें उन्होंने एरिया इक्यावन में काम करने से लेकर यूएफओज, एलियंस और एंटी ग्रेविटी साइंस जैसी चीजों पर खुल के बात की। उनके कबूलनामे के मुताबिक अमेरिकी सरकार तेज बुद्धि वाले एलियंस के साथ लंबे समय से खुफिया तौर पर संपर्क कर रही है। उनकी माने तो इंसानों से मेल खाते हुए एलियंस साढ़े चार से पांच फीट तक लंबे होते हैं और उनकी तीन रीढ़ होती हैं जो असल में कार्टिलेज की होती हैं। वो इंसानों से और एक दूसरे से टेलीपैथी के जरिए संपर्क करते थे। अपनी गवाही के दौरान बुशमैन ने कैमरा के सामने कई फोटोज भी दिखाई। बुशमैन अपने कार्य क्षेत्र के बहुत ही जाने माने व्यक्ति थे, सो उनके इस बयान ने दुनिया भर में हलचल मचा दी। सबसे बड़ा सवाल तो ये था कि आखिरकार इतने कामयाब करियर के अंत में वे ऐसा झूठा बयान क्यों देंगे, वो भी मरने से ठीक पहले। नंबर सात, मार्स क्यूरोसिटी रोवर ने अंतरिक्ष में देखा यान। मार्च 2017 में नासा के क्यूरोसिटी रोवर ने मार्स की सतह पे साफ तौर पर आर्टिफिशियल नजर आने वाले किसी रहस्यमयी मेटालिक ऑब्जेक्ट की ये कमाल की तस्वीर ली। इस फोटो ने दुनिया भर के जानकारों का ध्यान अपनी ओर खींचा और वे किसी यान जैसी दिखने वाली इस चीज की सच्चाई को लेकर तरह तरह के कयास लगाने लगे। इन बेहद साफ तस्वीरों में ये तथाकथित टेक्नोलॉजी ऑब्जेक्ट मार्स की पथरीली सतह पर एकदम से अलग चमकता हुआ दिखाई दे रहा है। बहुत से लोगों का दावा है कि ये एलियंस द्वारा बनाया गया कोई स्पेसक्राफ्ट है। वहीं कुछ का कहना है कि ये नासा के ही किसी उपकरण का मलबा है। नंबर छह, हिलेरी क्लिंटन ने राष्ट्रपति बनने पर एलियंस की फाइल सार्वजनिक करने का वादा किया। एलियंस की मौजूदगी का सबसे पुख्ता सबूत कोई फोटो या वीडियो नहीं, बल्कि पिछले यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में भूतपूर्व सीनेटर, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और फर्स्ट लेडी रह चुकी हिलेरी क्लिंटन द्वारा दिए गए कुछ इंटरव्यूज हैं, जिनमें उन्होंने जनता से वादा किया कि अगर वे राष्ट्रपति बनी तो एलियन से जुड़ी खुफिया फाइलें सार्वजनिक कर देंगी। उनका ये कहना कि मैं नहीं मानती कि लोग एलियंस की मनगढ़ंत कहानियां बना रहे हैं, इस बात का इशारा था कि वे जरूर कुछ ऐसा जानती हैं जो आम जनता को नहीं पता। उनके पति बिल क्लिंटन ने भी एक बार कहा था कि अगर एलियंस धरती पे आते हैं तो उन्हें ज्यादा हैरानी नहीं होगी। ऐसे बयानों से तो यही लगता है कि एलियन जीवन वाकई संभव है और सरकारें इसके बारे में बहुत कुछ छिपाती हैं। नंबर पांच, उन्नीस सौ नवासी में बेल्जियम में यूएफओ की लहर। उन्नीस सौ नवासी में बेल्जियम में यूएफओ की एक लहर सी चल उठी थी। गवाहों की तादाद, घटना की शानदार वीडियोस और अपने एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान के रडार पर यूएफओ को ट्रैक करने वाले एयरफोर्स के दो पायलट्स का दिल दहला देने वाला बयान इस घटना को बाकियों से अलग बनाता है। मामले की शुरुआत हुई नवंबर उन्नीस सौ नवासी में, जब कई पुलिस ऑफिसर समेत गवाहों के तीस अलग अलग समूहों ने एक ही चीज को देखने का दावा किया। तिकोने आकार का एक बड़ा सा विचित्र चपटा यान बेहद कम ऊंचाई पर उड़ रहा था और उसके नीचे लाल रंग की तीन लाइटें जल रही थीं। बेल्जियम पर मंडराते हुए इस यान में से किसी भी तरह की आवाज नहीं आ रही थी और लोगों ने लीक शहर से लेकर नीदरलैंड जर्मनी बॉर्डर तक इसका पीछा भी किया। ऐसी घटनाएं अगले साल के मार्च तक होती रहीं।
जब बेल्जियन एयरफोर्स ने इन यूएफओ को रडार में कैद किया और करीब तेरह हज़ार लोगों ने इन्हें ज़मीन से भी देखा। वायुसेना ने तुरंत दो एफ़ सिक्सटीन लड़ाकू विमान उनके पीछे भेजे और पायलट्स ने जो बताया उसका सिर्फ़ यही नतीजा निकलता है कि एडवांस टेक्नोलॉजी वाले एलियंस महज कल्पना नहीं है। दोनों पायलट्स ने करीब एक घंटे में नौ बार यूएफओ को इंटरसेप्ट या रोकने की कोशिश की। तीन बार तो ऐसा हुआ कि विमान के रडार यूएफओ पे लॉक करते ही वे मात्र कुछ सेकंड में 240 किलोमीटर प्रति घंटे से 1770 किलोमीटर प्रति घंटे की असंभव रफ्तार प्राप्त कर लेती और ऐसी कलाबाजियाँ खाती कि अंदर कोई इंसान बैठा होता तो मर ही जाता। सेकंड भर में 2700 मीटर की ऊंचाई से 1500 मीटर तक, फिर 3350 मीटर तक चढ़ जाती और फिर अचानक से एकदम ग्राउंड लेवल पे आ जाती। करीब 2600 गवाहों ने अधिकारियों को दिए गए अपने लिखित बयान में उस रात की घटना का विस्तृत विवरण दिया। ज़मीन से नज़र आने वाली एफ़ सिक्सटीन विमानों और यूएफओ की पकड़ा पकड़ी के दौरान एक भी गवाह ने सोनिक बूम सुनने की बात नहीं कही। नंबर चार 1950 की मैक मिनविल यूएफओ फ़ोटो। 1950 में ओरेगॉन एक किसान और उसकी बीवी ने यूएफओ की कुछ तस्वीरें ली जो कि एलियन जीवन के सबसे विश्वसनीय सबूतों में से गिनी जाती हैं। एवलिन ट्रेंट बताती हैं कि घर के बाहर खरगोशों को चारा देते वक्त उन्होंने आसमान में एक अजीब सी चीज़ को उड़ते हुए देखा और अपने पति को कैमरा लेकर बाहर आने के लिए कहा। ऊपर आसमान में मैंने ये चीज़ देखी। उसका ऊपरी हिस्सा ब्रॉन्ज कलर का था और नीचे का सिल्वर कलर का। उसकी साइज़ किसी बड़े से पैराशूट की तरह थी और उससे थोड़ा सा बड़ा था वो। पॉल ट्रेंट द्वारा खींची गई इन तस्वीरों ने पूरे देश में सनसनी मचा दी और इन्हें लाइफ मैगजीन समेत देश के तमाम अखबारों में भी छापा गया। इन तस्वीरों की खास बात यह थी कि ये आसमान में धुंधली लाइटों के मुकाबले यूएफओ की पहली एकदम साफ़ सुथरी तस्वीरें थी। तस्वीरों की गहन जाँच और ट्रेंड से पूछताछ करने के बाद एस्ट्रोनॉमर और सरकारी जांचकर्ता डॉक्टर विलियम के हार्टमैन ने कहा कि ये यूएफओ की उन चुनिंदा घटनाओं में से एक है जहाँ जियोमेट्रिक, साइकोलॉजिकल और फ़िज़िकल फैक्टर्स का विश्लेषण करने के बाद ये नतीजा निकलता है कि दो चश्मदीद गवाहों ने आसमान में सिल्वर कलर का एक विचित्र मेटेलिक यान उड़ता हुआ देखा, जिसका डायमीटर दसियों मीटर था और ज़ाहिर तौर पे गैर प्राकृतिक था। नंबर तीन, उन्नीस की फीनिक्स लाइट्स। बेल्जियन वेव और टर्किश यूएफओ घटनाओं की तरह मार्च उन्नीस की फीनिक्स लाइट घटना को भी हज़ारों लोगों ने अपनी आँखों से देखा और इसकी वीडियोस में एरिजोना और मैक्सिको के सोनोरन डेजर्ट के ऊपर आसमान में उड़ते अजीब से ऑब्जेक्ट्स देखे जा सकते हैं। नेवादा लाइन से लेकर फीनिक्स और टक्सन तक के 300 वर्ग मीटर के क्षेत्र में रात के साढ़े सात से साढ़े ग्यारह के बीच हज़ारों लोगों ने अधिकारियों को आसमान में उड़ते हुई अजीब लाइट्स के बारे में सूचना दी। इस घटना की बहुत सारी फ़ोटोज़ और वीडियोस उपलब्ध हैं, जिसमें रेगुलर इंटरवल पे आसमान में रह रह के जलती बुझती लाइट्स देखी जा सकती हैं। डिस्कवरी और हिस्ट्री चैनल जैसे डॉक्यूमेंट्री चैनल वाले इन फ़ोटो और वीडियोस को कई बार दिखा चुके हैं। नंबर दो, मैक्सिको सिटी की 2009 की यूएफओ वीडियो। वैसे तो मैक्सिको सिटी में यूएफओ देखे जाने की खबरें काफ़ी लंबे समय से आती रही हैं, पर मई 2009 की घटना की खास बात यह थी कि दो अलग अलग लोगों ने दो अलग अलग जगहों और एंगल से एक ही घटना की दो अलग अलग क्वालिटी की वीडियो बनाई। 22 मई को पेड्रो हर्नांडेज और अल्फ्रेडो करीलिया ने आसमान में कोई अजीब सी चीज को उड़ता हुआ देखा तो दोनों ने तुरंत अपना कैमरा निकालकर रिकॉर्डिंग करना शुरू कर दिया। दिन की रोशनी में दो अलग अलग जगहों से बनाई गई वीडियोस में उड़ती हुई चीजें देखने से साफ हो जाता है कि ये जो भी था आसमान में सचमुच मौजूद था। आसमान में उड़ते हुए यूएफओज में से रुक रुक कर झटके से कई छोटे छोटे ग्लोइंग ऑब्जेक्ट्स भी निकलते हुए देखे जा सकते हैं। नंबर एक, असली मैन इन ब्लैक। 1950 के दशक से ही एलियंस के संपर्क में आने का दावा करने वाले लोग रहस्यमयी मैन इन ब्लैक द्वारा पूछताछ किए जाने की बातें बताते आए हैं। काले सूट में जकड़े ये रहस्यमयी लोग एलियंस या यूएफओ देखने का दावा करने वाले लोगों से मिलकर उन्हें घटना को सार्वजनिक करने से रोकते हैं। बहुत से लोग दावा करते हैं कि ये लोग हमेशा दो जोड़ों में आते हैं और सिर्फ काले सूट और टाई पहने होते हैं और यूएफओ या एलियन देखने का दावा करने वालों से मिलते जरूर हैं। ये लोग खुद को सरकारी एजेंट बताते हैं और इनसे जुड़ी कई खबरों में टेलीपैथिक कम्युनिकेशन या मानसिक शक्ति के जरिए दूसरों से संपर्क करने जैसी कई अजीब घटनाओं का जिक्र है, जिसके चलते लोग यहाँ तक कयास लगाते हैं कि कहीं ये मैन इन ब्लैक खुद एलियन ही ना हो। साल 2008 में लोगों ने एक होटल में दो मैन इन ब्लैक को देखा और होटल की सर्विलांस फुटेज से भी इस बात की पुष्टि की गई। इस घटना से करीब दो हफ्ते पहले होटल के मैनेजर शेन सोवर और एक सिक्योरिटी गार्ड ने होटल के बाहर तिकोने आकार की एक यूएफओ देखने का दावा किया था। इस दावे के बाद होटल में दो मैन इन ब्लैक आए और उन दोनों के बारे में पूछताछ करने लगे। होटल के स्टाफ ने उन्हें बताया कि आज वे दोनों काम पर नहीं आए थे, पर वे दोनों आदमी स्टाफ की बातों को झूठ समझकर होटल में इधर उधर घूमने लगे और मेहमान उन्हें देखकर काफी डरा हुआ महसूस कर रहे थे। गवाहों का दावा है कि वे दोनों हूबहू एक जैसे लग रहे थे, मानो जुड़वा भाई हों। उनकी चमड़ी एकदम हल्के रंग की थी और चेहरे पर भवें और पलकें नहीं थी। उनके बाल भी नकली विग की तरह लग रहे थे। एक डरे हुए गवाह की माने तो उनकी आंखें बहुत ज्यादा बड़ी और गहरे नीले रंग की थी। वे आगे बताती हैं कि उनकी आंखों में मंत्रमुग्ध कर देने जैसी ताकत थी और पता नहीं क्यों उन्हें ऐसा लग रहा था वो दोनों उनके मन में चल रही बातों को सुन सकते हैं। एलियन जीवन की इन दस निशानियों में से कौन सी आपको फर्जी लगी? कौन से सबूत ने आपको एलियंस के बारे में पूरी तरह से कन्विंस कर दिया है? नीचे कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय जरूर बताएं और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। सभी ताजा अपडेट्स पाने के लिए नीचे बेल आइकन को दबाएं। हमारे चैनल पर आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।